एवरीवन, मैं महेंद्र पांडे आप लोगों का अपने YouTube channel Kci Tally Specialist में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज मैं आप लोगों के लिए अपने कम्प्यूटर बेसिक कोर्स में जो मैं ट्रिपल सी से रिलेटेड स्पेशल क्लासेस चला रहा हूं, उसी क्रम में मैं आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आया हूं, LibreOffice Calc. मेरी जो लास्ट वीडियो थी ट्रिपल सी से रिलेटेड वो LibreOffice Writer पर थी, तो जिसने भी मेरा पिछला वीडियो LibreOffice Writer का नहीं देखा है वो उसे जा कर के देख लेगा, because वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि LibreOffice Writer, कैल्क तथा इम्प्रेस से लगभग 45 क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आते हैं ट्रू फॉल्स और मल्टी चॉइस क्वेश्चंस में। तो ये तीनों जो एप्लीकेशन है, जो मेन एप्लीकेशंस पढ़ाए जाते हैं ट्रिपल सी सिलेबस में है, word processing, spreadsheet and impression. उसके लिए एम एस ऑफिस को रिप्लेस करके LibreOffice यूज़ किया जा रहा है, जिसमें एम एस वर्ड की जगह पर राइटर यूज़ हो रहा है, एम एस एक्सेल की जगह पर LibreOffice Calc यूज़ हो रहा है तथा एम एस पावर पॉइंट की जगह पर आपका LibreOffice Impress use किया जा रहा है। तो आज उसी क्रम में मैं आज आप लोगों को LibreOffice Calc के बारे में कंप्लीटली बताऊंगा और इससे रिलेटेड शॉर्टकट्स को बताऊंगा और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं कुछ उसको भी मैं आज इसमें डिस्कस करूंगा। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है हर उस व्यक्ति के लिए जो ट्रिपल सी की तैयारी कर रहा है तथा एग्जामिनेशन देने जा रहा है। तो ये बहुत ही यूजफुल वीडियो है, इसलिए वीडियो को आप बिना स्किप किए लास्ट तक देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस को प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तथा हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप सबसे पहले प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए देखते हैं LibreOffice Calc और इसका कंप्लीट नॉलेज लेते हैं और इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी इसमें देखते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैं LibreOffice Calc के मेन विंडो पर हूं। तो सबसे पहले नाम से, मैंने पिछली भी क्लासेस में आपको बताया था कि नाम जानना पहले ज़रूरी होता है। तो LibreOffice Calc एक स्प्रेडशीट एप्लीकेशन है, इसका फाइल नेम स्प्रेडशीट होता है और फाइल एक्सटेंशन जो है वो है डॉट ओ डी एस। इसे हम वैसे इसका जो फाइल टाइप होता है डॉट ओ डी एफ स्प्रेडशीट बोलते हैं। ओ डी एफ आप जानते हैं LibreOffice का एक यूनिक एक्सटेंशन है, ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, और स्प्रेडशीट एप्लीकेशन हम LibreOffice के अंतर्गत यूज़ कर रहे हैं। डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन पूछा जाता है तो आप डॉट ओ डी एस कहेंगे। ओ डी एस का पूरा नाम होता है ओपन डॉक्यूमेंट स्प्रेडशीट। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो डिफ़ॉल्ट फाइल सेव होती है, जिसमें आप फाइल नेम दिए बिना किसी फाइल को सेव करते हैं, तो जो डिफ़ॉल्ट फाइल नेम आता है LibreOffice में, चाहे वो राइटर हो, इम्प्रेस हो या फिर आपका कैल्क हो, तो उसमें जो डिफ़ॉल्ट फाइल नेम लिख करके आ जाता है अनटाइटल्ड वन करके आ जाता है।
तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार-बार पूछा जाता है। तो सबसे पहले इसमें भी जैसे आपने राइटर की विंडो, जब आप राइटर को देख लेंगे, पिछली वीडियो मेरी देख लेंगे तो कैल्क बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए, because उसी से मैच करते बहुत सारे ऐसे शॉर्टकट्स हैं तथा मेनू ऑप्शंस भी मैक्सिमम मेनू ऑप्शंस मैच करते हैं। तो एक को आप अच्छे से तैयार करें, फिर आपको आसान होता चला जाएगा नेक्स्ट एप्लीकेशन। तो चलिए देखते हैं। सबसे ऊपर इसमें भी टाइटल बार है, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि टाइटल बार को पहचानने का तरीका होता है left corner control menu box and document name and right corner control tools. उसके बाद आप देखें मेनू बार होता है, जहाँ पर कंप्लीट मेनू ऑप्शंस प्रेजेंट होते हैं। मेनू बार को पहचानने का तरीका स्टार्टिंग में फाइल और लास्ट में हेल्प है। इसके बाद आपका है स्टैंडर्ड टूल बार, जहाँ पर आपके मेनू बार के ऑप्शन शॉर्टकट सिंबल्स में दिखते हैं। उसके जस्ट नीचे आप देखें तो ये आपका फॉर्मेट बार है, यहाँ हम फॉर्मेट कर सकते हैं अपने टेक्स्ट को। टेक्स्ट में कोई भी परिवर्तन करना चाहते हैं तो हम फॉर्मेट कर सकते हैं। ये आपका हो गया फॉर्मेट बार। उसके नीचे आप आएंगे, जो आपको LibreOffice Writer से कुछ अलग दिख रहा है, यहाँ पर नेम बॉक्स अवेलेबल है और यहाँ पर आपका फार्मूला बार है। चूँकि फार्मूले के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, यहाँ पर हम कोई भी कैलकुलेशन बड़े आसानी से कर सकते हैं। जस्ट नीचे हम आ जाते हैं, ये आपका वर्क एरिया है और वर्क एरिया यहाँ पर हम इसे पेज नहीं कहते, इसे हम सीट कहते हैं, because जो आपका LibreOffice Calc है उसका फाइल नेम स्प्रेडशीट होता है। तो इसमें जो सीटें प्रेजेंट होती हैं बाय डिफ़ॉल्ट एक सीट प्रेजेंट है, बट इसमें हम मैक्सिमम दस हज़ार सीट तक प्रेजेंट कर सकते हैं। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि LibreOffice Calc में हम कितनी सीटें ला सकते हैं, तो इसमें हम दस हज़ार सीट तक प्रेजेंट कर सकते हैं। और ये जो आप देख पा रहे हैं सीट बना कैसे है, रो और कॉलम के कॉम्बिनेशन से आपका सीट बनता है। और यहाँ कॉलम हेडिंग जो है आपका ये ए बी सी करके जो कैरेक्टर्स शो कर रहे हैं, वो एक एक कैरेक्टर जो दिख रहे हैं, देखिए एक कॉलम है, ये डायरेक्टली जो सिलेक्शन दिख रहा है आपको ये कॉलम है। तो इसमें जो आपके कैरेक्टर्स हैं वो आपके कॉलम्स हैं और यहाँ पर जो नंबर्स हैं आपके वो आपके रो हैं। आप देखें जब हम क्लिक करते हैं किसी हेडिंग रो पर तो पूरा रो सेलेक्ट हो जाता है। तो ये रो और कॉलम का कॉम्बिनेशन ही सीट कहलाता है। और सबसे ज़रूरी चीज़ एक क्वेश्चन, देखिए हम क्वेश्चंस को आंसर्स क्वेश्चंस बताते रहते हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ को आप सुनते रहेंगे तो नोट डाउन भी करना चाहें तो आप कर सकते हैं। कैल्क की सीट जो होती है वो देखा जाए तो एक्सेल की सीट की तरीके से ही होता है, because इसमें थोड़ा सा कॉलम की संख्या कम होती है, कॉलम की संख्या कम होती है एक्सेल की अपेक्षा। यहाँ पर आपको कैल्क की सीट में एक हज़ार चौबीस कॉलम मिलते हैं और दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रोज़ मिलते हैं, जबकि एक्सेल में देखा जाए तो दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रोज़ होते हैं उसमें भी, बट उसमें कॉलम की संख्या होती है सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी।
यहाँ पर कॉलम की संख्या कम होती है, 1024 कॉलम होता है और 10,48,576 रोज़ होते हैं। इसको अगर हम चेक करना चाहें तो हम देख पा रहे हैं, देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है 10,48,576 और यहाँ ए एम जे जो है वो लास्ट एक हज़ार चौबीसवां कॉलम है आपका, ए एम जे जो दिख रहा है ए एम जे 10,48,576। तो इस तरह से हम जान सकते हैं कि हमारे कुल कितने रो एंड कॉलम्स अवेलेबल हैं। यहाँ पर एक सीट में डिफ़ॉल्ट तरीके से 10,48,576 रोज़ तथा 1024 कॉलम होते हैं LibreOffice Calc की सीट में। तो आप देखें ये, ये जो वर्क एरिया है आपका, इसे हम सीट कहते हैं। साइड में आप देखें स्क्रॉल बार है, जैसा कि आपको राइटर में भी मिला था। उसके आप राइट साइड में जाएंगे तो ये आपको एक साइड बार अवेलेबल मिलेगा जो डिफ़ॉल्ट यूज़र डिफाइंड विंडो में ही प्रेजेंट रहता है। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपका स्क्रॉल बार है, हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार जो आपने राइटर में नहीं देखा हुआ था। मैंने बोला था जब आपके टेक्स्ट आपके लेफ्ट एंड राइट में हिडन हो जाएंगे तो आपको आपका स्क्रॉल बार मिलेगा, वो भी हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार। यहाँ तो ये आपका हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार हो गया। जस्ट नीचे आप देखें तो ये आपका सीट टैब होता है, जहाँ पर सीट अवेलेबल्स होती हैं। जितनी भी सीट हम बढ़ा सकते हैं, बढ़ाना चाहें तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं, आप प्लस करते जाएंगे, नई सीट ऐड होती चली जाएगी। जैसा कि मैंने बताया कि इसमें मैक्सिमम आप 10,000 सीट तक प्रेजेंट कर सकते हैं। उसके जस्ट नीचे आप आएंगे आपको स्टेटस बार अवेलेबल मिलेगा और स्टेटस बार मैंने बताया था जो भी हम सीट पे वर्क कर रहे हैं या अपने पेज पर वर्क कर रहे हैं वो स्टेटस बार उसका कंप्लीट स्टेटस आपको प्रोवाइड करता रहता है। यहाँ आप देखें राइट साइड में जो जूम स्लाइडर है, यहाँ आपका राइटर से डिफरेंट होता है। यहाँ जूम जो होता है राइटर में 600 मैक्सिमम जूम था और मिनिमम 20 था। यहाँ पर आपको मिनिमम 20 मिलेगा और मैक्सिमम 400% जूम मिलता है। आप देखें मैक्सिमम है आपका 400% जूम है और मिनिमम जो होता है वो 20% जूम होता है। ये मिनिमम जूम है, आप देखें यहाँ 20% है और मैक्सिमम जूम है आपका 400। तो ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इसका विशेष ध्यान दें आप। इसके जस्ट नीचे आप देखें तो टास्क बार, जो आपका विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट है कि बॉटम में ही आपको टास्क बार अवेलेबल मिलता है। तो ये हो गया आपका पार्ट ऑफ विंडो। तो एक बार फिर से हम सुन लेते हैं। फाइल नेम होता है स्प्रेडशीट एंड फाइल एक्सटेंशन होता है dot O D S. Title bar ऊपर होता है, उसके बाद आपका मेनू बार है, उसके बाद आपका स्टैंडर्ड टूल बार है, नेक्स्ट आपका फॉर्मेट बार है, इसके बाद नेम बॉक्स है, उसके नीचे आप नेम बॉक्स के साइड में आपका फार्मूला बार अवेलेबल है। और जो आपका वर्क एरिया उसे हम सीट कहते हैं। और सीट कब बनता है? जब कॉलम एंड रोज आपस में मिलते हैं। यहाँ पर कॉलम की संख्या 1024 होती है और रोज़ की संख्या 10,48,576 होता है। नीचे हम आते हैं तो यहाँ आपको हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार मिलता है, साइड में आपको वर्टिकल स्क्रॉल बार मिलता है, स्क्रॉल बार में एलिवेटर होता है और स्क्रॉल बार के वर्टिकल स्क्रॉल बार के राइट साइड में आपका साइड बार होता है। यहाँ नीचे हम आएंगे तो ये सीट टैब होता है जहाँ हम मैक्सिमम 10,000 सीट प्रेजेंट कर सकते हैं एंड स्टेटस बार होता है आपका।
और राइट साइड में जूम स्लाइडर होता है जो मिनिमम 20% है एंड मैक्सिमम 400 है। बॉटम में आपका टास्क बार होता है। तो ये हो गया आपका पार्ट ऑफ विंडो। यहाँ हम देख लेते हैं फाइल। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था आपको कि यहाँ नाम के अकॉर्डिंग ही आपको मेनू को समझना, जैसे मेनू को याद रखना आपको, तो जो नाम है जैसे फाइल है तो फाइल से रिलेटेड ऑप्शंस जो भी हैं, new file, open file, close file, save file, save as file, export file. LibreOffice में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है, आपको रखना चाहिए उसको। ये भी बार बार पूछा जाता है कि हम कभी कभी पूछ लेता है क्या एम एस वर्ड में हम पीडीएफ बना सकते हैं, बट एम एस वर्ड में पीडीएफ नहीं बनाया जा सकता। LibreOffice Writer में या कैल्क में, इम्प्रेस में हम डायरेक्टली फाइल को पीडीएफ में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर पीडीएफ फाइल जनरेट की जा सकती है बिकॉज एक ओपन सोर्स है और इसको हम ऑनलाइन यूज़ कर सकते हैं आसानी से। तो यहाँ से हम एक्सपोर्ट पीडीएफ के थ्रू हम पीडीएफ फाइल सेव कर सकते हैं डायरेक्टली। ये एक बहुत ही यूनिक ऑप्शन है LibreOffice में। ये क्वेश्चंस भी बार बार पूछे जाते हैं और लगभग सारे ऑप्शंस राइटर की फाइल से मिलते जुलते हैं। यहाँ पर शॉर्टकट्स भी आपके मिलते जुलते हैं, मैक्सिमम शॉर्टकट्स हूबहू वही हैं। तो जैसे कुछ यूनिक चीज़ें हैं ये हर एक विंडो में आपको मिलती हैं, new, open, save, save as, close, ये सारी चीज़ें इसमें मिलती हैं। तो आप देख लेंगे इसको। यहाँ पर आपका शॉर्टकट्स है वो भी आपका लिब्रे राइटर से मिलता हुआ है, तो आपको बार बार इसको रटना या याद करना नहीं पड़ेगा। हम एडिट देखते हैं। एडिट से ही व्यक्त होता है कि जैसे मैंने कुछ भी लिखा हुआ है, फाइल में कुछ वर्क किया है, तो उसमें जो हम एडिटिंग करने का वर्क करते हैं वो एडिट मेनू के थ्रू करते हैं। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में डीपली आप लोगों को बताया है, तो उस हिसाब से आप इसको समझ लेंगे। इसके शॉर्टकट्स को आप तैयार कर लेंगे, जैसे अंडू का है कंट्रोल जेड, कंट्रोल वाई है रिडू का, तो ये कुछ यूनिक शॉर्टकट्स होते हैं, ये भी आप तैयार कर लेंगे। और ये मैक्सिमम शॉर्टकट्स मैंने बताया आपको कि मैक्सिमम शॉर्टकट्स आपके लिब्रे राइटर से मैच करते हैं, तो वो जो शॉर्टकट्स आपके इसमें डिफरेंट हैं वो आप इसको याद कर लेंगे और लिब्रे राइटर के शॉर्टकट्स को आप याद कर लेंगे तो आपसे आपके पास कलेक्शंस बढ़ जाएंगे। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है आपके ट्रिपल सी सिलेबस से जो इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स हैं, तो वहाँ से भी आप शॉर्टकट्स को आसानी से तैयार कर सकते हैं। और व्यू ऑप्शन आप देखते हैं, व्यू जो है आपका उसके द्वारा हम व्यू कराते हैं जो आपके टूल बार हैं या आप अपने फाइल में कोई भी वर्क कर रहे हैं उसमें कुछ मेन जो फॉर्मेटिंग ऑप्शंस होते हैं या टूल बार्स होते हैं उनको शो हाइड कराने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। कोई भी एक्स्ट्रा टूल बार एब्सेंट होता है या प्रेजेंट होता है तो हम व्यू के माध्यम से ही कर पाते हैं। जैसा कि टूल बार आप देख पा रहे हैं, इसमें पूरी लिस्टिंग है टूल बार की, तो यहाँ से हम ऑप्शंस को थोड़ा सा देख लेंगे, एक दो बार देख लेंगे तो आसानी से वो तैयार हो जाएगा। तो उसी के हिसाब से आप इसको पढ़ेंगे। तो इसी तरीके से इंसर्ट के ऑप्शंस को भी आप चेक कर लेंगे, देख लेंगे, जो शॉर्टकट्स है उसको आप पढ़ लेंगे। फॉर हम फॉर्मेट के लिए जो इंपॉर्टेंट मेनूज हैं जिसके माध्यम से हम कोई भी फॉर्मेटिंग करते हैं वो फॉर्मेट मेनू में प्रेजेंट होते हैं। तो इस तरीके से आप फॉर्मेट को तैयार कर लेंगे। स्टाइल के द्वारा हम स्टाइल परिवर्तित करते हैं तो स्टाइल से रिलेटेड ऑप्शंस को आप यहाँ से देख लेंगे। सीट में जो सीट क्या है, टेबल है, टेबल का एक प्रारूप है, रो एंड कॉलम्स को मिक्सअप करते हैं तो एक सीट तैयार होता है। वैसे ही रो कॉलम को मिक्सअप करके आप टेबल तैयार करते हैं। तो यहाँ पर insert cell, insert row, column, cell, ये सारी चीज़ों को आपको प्रेजेंट एब्सेंट करना है या डिलीट करना है, सीट को नई सीट को प्रेजेंट करना है, सीट लास्ट एंड सीट पे जाना है या मूव करना है, कॉपी सीट करना है, तो ये सारे ऑप्शंस आपके सीट ऑप्शन में प्रेजेंट होंगे। तो इससे आप आसानी से आप याद रख सकते हैं कि सीट से रिलेटेड ऑप्शंस हैं और जो शॉर्टकट्स इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पर शो हो रहे हैं, उसको आप नोट डाउन कर लें। डेटा है, डेटा के द्वारा हम सॉर्ट, फिल्टर, असेंडिंग, डिसेंडिंग या कोई भी कैलकुलेशन वगैरह का काम कर देते हैं। Validation, sub total, define range, consolidate, group outline, statics, ये सारी चीज़ें हम यहाँ से कर सकते हैं। यहीं से हम फॉर्म वगैरह भी कर सकते हैं। सॉर्ट और फिल्टर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन होते हैं आपके सीट में, स्प्रेडशीट प्रोग्राम में। तो ये सारी चीज़ें आपके डेटा में, जहाँ से डेटा को हम सॉर्ट कर सकें, फिल्टर कर सकें, डेटा का रेंज डिफाइन कर सकें, डेटा का एक पाइवट चार्ट बना सकें, वैलिड कर सकें डेटा को, डेटा चार्ट क्रिएट कर सकें, कंसोलिडेट कर सकें, डेटा को ग्रुप में कर सकें, वो सारे ऑप्शन आपके डेटा में प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ से आप तैयार रख सकते हैं मेनू ऑप्शंस को। टूल में देखें तो मैंने आपको बताया था जो इम्प्रूवमेंट कुछ चेकिंग करना है या कुछ चेंज करना है तो टूल्स की मदद से आप टूल मेनू में जा करके वहाँ से कर सकते हैं। जैसे फॉर्म वगैरह करना है, गोल सीक करना है, ऑटो करेक्ट ऑप्शन को यूज़ करना है, माइक्रोज वगैरह करना है, तो सीट को प्रोटेक्ट करना है, शेयर करना है, स्ट्रक्चर को आपको प्रोटेक्ट करना है, तो वो सारा काम आप टूल के माध्यम से करते हैं। और जो इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स हैं उसे भी आप यहाँ से तैयार कर लें। विंडो मैंने बताया था कि न्यू विंडो, क्लोज विंडो या स्विच विंडो, ये सारे ऑप्शंस विंडो में अवेलेबल होते हैं, तो यहाँ से आप उसको देख सकते हैं और तैयार कर सकते हैं। तो ये आपका है LibreOffice Calc का होल विंडो, जहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहीं से बनते हैं। पार्ट ऑफ विंडो से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। सीट क्या है, लास्ट सेल नंबर क्या है, लास्ट सेल नंबर जो होता है यहाँ ए एम जे, जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया था, ये लास्ट सेल नंबर है ए एम जे दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। और लास्ट कॉलम पे जाना है तो हम कंट्रोल के साथ राइट क्लिक करते हैं तो हम लास्ट कॉलम पे पहुंच जाते हैं। कंट्रोल के साथ होम करेंगे तो स्टार्टिंग में पहुंच जाएंगे। किसी रो के स्टार्टिंग में आना है तो होम पे आते हैं, या कंट्रोल होम करते हैं तो हम पहले रो एंड कॉलम पर पहुंच जाते हैं, ए वन पर पहुंच जाते हैं। लास्ट रोज पे जाना है तो शॉर्टकट कंट्रोल डाउन एरो की होता है। और इसी तरीके से वर्कशीट को सेलेक्ट करना है, control shift plus space bar कर देते हैं तो हमारा पूरा सीट सेलेक्ट हो जाता है। तो इस तरह से हमें स्टार्टिंग में जाना है तो कंट्रोल होम करेंगे, हम स्टार्टिंग में आ जाएंगे। तो ये कुछ शॉर्टकट्स हैं जिसको आप तैयार कर सकते हैं। तो चलिए LibreOffice Calc से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम देख लेते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। जैसे LibreOffice Calc में प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट, जैसा कि मैंने बताया आपको फाइल में ही प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन होता है, वहाँ से आप तैयार कर सकते हैं। Control plus shift plus O है, जैसा कि राइटर में भी मैंने आपको बताया था, तो ये इसका शॉर्टकट होगा। LibreOffice Calc में पूरे सीट सेलेक्ट करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि control shift plus space bar अभी मैंने करके दिखाया, और कंट्रोल ए जो होता है एक यूनिक शॉर्टकट होता है सेलेक्ट ऑल का, तो हम दोनों का यूज़ करके बोथ ए एंड बी, एक ट्रिक भी है, अगर बोथ ए एंड बी या बी एंड सी बोथ करके अगर क्वेश्चन का आंसर आ रहा है आपको नहीं मालूम है तो बोथ वाले पर जाना ही आपके लिए अच्छा रहता है, क्योंकि ज़्यादातर कंडीशन में बोथ के ऑप्शन सही होते हैं। नेक्स्ट आप देख लें सेल को एडिट मोड में करने के लिए, देखिए एडिट मोड करने के लिए चाहे एक्सेल आप यूज़ करेंगे, कैल्क यूज़ करेंगे, एडिट करने का शॉर्टकट जो होता है आपका F2 ही होता है, तो इसके द्वारा हम सेल को एडिट कर सकते हैं। अगला देख लें आप, LibreOffice Calc में अधिकतम जूम नहीं कर सकते, ये कितना नहीं कर सकते, ये 300 भी हो जाता है, 200 भी हो जाता है और मैक्सिमम 400% होता ही है, तो 500 हम नहीं कर सकते। क्वेश्चंस देखिए, आप लोग एग्जाम देने जाएंगे तो क्वेश्चंस को आप कंप्लीट पढ़ेंगे, यदि कंप्लीट नहीं पढ़ते हैं तो आप जानते हुए, आप जैसे अधिकतम तक पढ़े और आगे आपने नहीं पढ़ा तो आप डायरेक्टली 400 पर क्लिक कर देंगे अगर आपको मालूम है, लेकिन आगे नहीं लिखा हुआ है तो 500 इसमें ऐसा है जो अधिकतम जूम नहीं किया जा सकता। तो ये है आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट हम देखते हैं LibreOffice Calc में सेल फॉर्मेटिंग के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं। सेल को फॉर्मेट करना है तो शॉर्टकट होता है control plus one. LibreOffice Calc में कुल कितने कॉलम होते हैं, अभी मैंने आपको बताया 1024। तो जो, जो अभी मैंने बताया उसको अगर आपने केयरफुली पढ़ा हुआ है तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपके तैयार हो जाएंगे आसानी से। आप देख पा रहे हैं, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में वही क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं जो अभी मैंने आपको लोगों को बताया है। LibreOffice Calc में टाइम इंसर्ट करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है, तो कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस आपका सेमीकोलन होता है, जिससे हम जो आपका टाइम इंसर्ट कर सकते हैं शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करके आपका control shift plus semicolon. LibreOffice Calc में मर्ज सेल करना है, सेल को एक इकट्ठा करना है, मिलाना है, तो किस मेनू में जाके, अभी मैंने आपको बताया था कोई भी फॉर्मेट वर्क करते हैं तो हम फॉर्मेट में जाते हैं, फॉर्मेट मेनू में, इसलिए मेनूज ऑप्शन जरूर आते हैं तो उसको आप जरूर तैयार कर लेंगे। LibreOffice Calc में नंबर लेफ्ट अलाइनमेंट और अल्फ़ाबेट राइट अलाइनमेंट होता है। देखिए LibreOffice Calc में जो आपका नंबर होता है वो राइट अलाइन होता है और जो कैरेक्टर्स होते हैं, जो अल्फ़ाबेट होते हैं वो लेफ्ट अलाइन होते हैं। यहाँ पर उल्टा लिखा हुआ है तो आप इसको फॉल्स कर देंगे। तो इस तरह से आप तैयार कर सकते हैं। किसी भी सीट में जो नंबर्स होते हैं वो राइट अलाइन होते हैं और जो टेक्स्ट होते हैं, अल्फ़ाबेट लिखे जाते हैं, वो सब लेफ्ट अलाइन होते हैं, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। और एक चीज़ देखिए, यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि LibreOffice Calc में अगर सेल से बड़ी वैल्यू होती है तो क्या मान आता है, तो स्टार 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 बन जाता है उसमें, ये इसका सही राइट आंसर है। स्टार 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 बन जाते हैं तो उससे आपका आप ये अगर ऐसा बना मिल जाता है आपको तो आप मान लीजिए कि सेल छोटा है हमारे वैल्यू से, तो हमको सेल को बड़ा कर लेना होता है, फिट कर लेना होता है। किसी सेल को डिलीट करने का शॉर्टकट क्या होता है? सेल को डिलीट करने का शॉर्टकट होता है कंट्रोल प्लस माइनस, उससे हिडन हो जाता है, डिलीट हो जाता है। पूरे रो को सेलेक्ट करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं? शिफ्ट प्लस स्पेस बार हम कर दें तो ये कंप्लीट रो सेलेक्ट हो जाता है। आप जानते हैं कि लास्ट कॉलम तक हमें जाना है तो हम कंट्रोल राइट एरो की करते हैं, वैसे ही शिफ्ट प्लस स्पेस बार करके उसको हम सेलेक्ट भी कर सकते हैं। LibreOffice Calc में फंक्शन इंसर्ट करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोई भी फंक्शन आप लगा रहे हो, सो आप फार्मूला लगाना है तो कंट्रोल प्लस एफ टू करते ही आपका फंक्शन इंसर्ट हो जाता है उसमें। नेक्स्ट हम देख लेते हैं राउंड और ट्रंक, क्या ये दोनों फंक्शन आपके समान होते हैं? नहीं, राउंड आपका मतलब होता है जो हम कोई भी राउंड फिगर में लेना चाहते हैं तो उसका अलग अलग, दोनों का अलग अलग यूज़ है, तो इसलिए यहाँ पर इसको हम फॉल्स करेंगे। तो क्वेश्चंस को आप पढ़ें, उसके बाद उसका आप आंसर करें। LibreOffice Calc में डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? मैंने अभी आप लोगों को बताया डॉट ओ डी एस होता है default file extension dot O D S. LibreOffice Calc file by default किस नाम से सेव होता है? अनटाइटल्ड वन नाम से। भी मैंने अभी आपको बताया LibreOffice Calc में ही नहीं, राइटर, इम्प्रेस, कैल्क सब में आपका अनटाइटल्ड वन नाम से फाइल आपकी सेव हो जाती है, अनटाइटल्ड नाम से फाइल सेव होती है। LibreOffice में कमेंट के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? कंट्रोल प्लस अल्ट प्लस सी जो शॉर्टकट है आपका LibreOffice में आप कमेंट को प्रेजेंट करने का ये शॉर्टकट है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं LibreOffice Calc और राइटर में कंट्रोल प्लस डी का काम समान होता है। देखिए कैल्क कंट्रोल डी दोनों में अलग अलग यूज है, इसलिए यहाँ पर इसको हम फॉल्स करेंगे। साइकिल केस क्या है? साइकिल केस, केस का एक पूरा कंप्लीट साइकिल कब तैयार होता है? आपके पांच होते हैं, आपका लोअर होता है, अपर होता है, सेंटेंस केस होता है, टोगल केस होता है, कैपिटलाइज ईच वर्ड होता है। तो ये ऑल ऑफ एबव इसमें सही हो जाएगा। आप देखें प्रोडक्ट, ऐसा एक फॉर्मूला अगर लगाते हैं प्रोडक्ट सेवन एट का क्या मान होगा, तो 56 आ जाता है, इसमें गुणा हो जाता है आठ सते छप्पन। तो अगली सीट में जाने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? कंट्रोल के साथ हम टैब कर लेते हैं तो हम अगली सीट में पहुंच जाते हैं। LibreOffice Calc को पूरे सेल को एक सेल में बदल सकते हैं जी, अगर हम मर्ज कर देते हैं तो एक हो जाता है, तो यहाँ पर ट्रू हो जाएगा आपका आंसर। LibreOffice में फुल स्क्रीन करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं? तो अगर कंट्रोल शिफ्ट प्लस जे कर देते हैं तो फुल स्क्रीन आपका LibreOffice में आ जाता है। नेक्स्ट है आपका LibreOffice Calc में किसी वैल्यू को हाईलाइट करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं? तो कंट्रोल प्लस एफ एट करते हैं तो कोई भी वैल्यू को हम हाईलाइट कर सकते हैं। LibreOffice Calc में किसी सेल का एड्रेस कहाँ दिखाई देता है, तो सेल, कोई भी सेल का एड्रेस आपके नेम बॉक्स में शो करता है। तो इस तरह से आप तैयार कर सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जिसको मैंने आपको बताया। इस तरीके से सबसे मेन है आपके लिए कि आप पूरी विंडो को अच्छे से पढ़ लें और कम्प्लीटली उसको समझ लें। तो देखिए आप ज़्यादातर क्वेश्चंस वही हैं जो मैंने अभी आपको बताए हैं। तो क्वेश्चंस कोई हूबहू क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में नहीं आते हैं, तो इसके लिए किसी क्वेश्चंस को रटने की, एक तो मैंने फॉर्मेट दिखा दिया आपको, बट किसी क्वेश्चंस को रटने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर इस LibreOffice Calc विंडो का आपको कंप्लीट नॉलेज है, फिर आपको कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आप उसको सॉल्व ना कर पाएँ। तो कम्प्लीटली इसको आप देख लेंगे, डीपली इसको आप समझ लेंगे, मेनू को पढ़ लेंगे, तो आसानी से सारे क्वेश्चन 10 से 15 क्वेश्चन जो LibreOffice Calc से आते हैं उसे आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो को प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।